स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम parathyroid ग्रंथि के बारे में बात करेंगे कि parathyroid ग्रंथि किस प्रकार क्या होती है। जिस प्रकार हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर थायराइड ग्रंथि के बारे में बात की थी, थायराइड ग्रंथि के समान ही parathyroid एक महत्वपूर्ण ग्रंथि होती है, क्योंकि दोनों का कुछ एक दूसरे के विपरीत कार्य होता है। ठीक है, दोनों ही शरीर में अर्थात रक्त में या बाह्य कोशिकीय द्रव के अंदर लवणों की सांद्रता को कंट्रोल करते हैं, नियमित करते हैं। ठीक है, तो हम इसके बारे में बात करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करें कि parathyroid ग्रंथि की उत्पत्ति भ्रूणीय जनन के किस स्तर से होती है। तो parathyroid ग्रंथि की उत्पत्ति थायराइड ग्रंथि के समान भ्रूणीय एंडोडर्म से होती है। ठीक है, दूसरी बात हम करें, ये कहाँ पाई जाती है? तो देखिए, ये है लैरिंक्स, ये ट्रैकिया, श्वास नली। इसके अलावा यहाँ पर ये जो दी हुई है, जो द्विपालित अवस्था में, इसे हम बोलते हैं थायराइड ग्रंथि। थायराइड ग्रंथि के अंदर आपको जो गहरे लाल रंग की जो अंडाकार रचना दिखाई दे रही है, इन अंडाकार रचनाओं को हम बोलते हैं parathyroid. क्या कहते हैं हम इनको? Parathyroid ग्रंथि। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि थायराइड ग्रंथि की पृष्ठ सतह पर धसी हुई टोटल दो जोड़ी या कुल चार अंडाकार लाल पीले रंग की parathyroid ग्रंथि उपस्थित होती है। ये थायराइड ग्रंथि में इस प्रकार धसी होती है जैसे कि पानी के अंदर बर्फ का टुकड़ा उपस्थित होता है। ठीक है, तो बर्फ का अधिकांश भाग पानी के अंदर और कुछ हिस्सा ऊपर की ओर उभरा हुआ रहता है। उस प्रकार ये parathyroid ग्रंथि इस थायराइड ग्रंथि के अंदर धसी हुई रहती है, पृष्ठ भाग में धसी हुई रहती है। दूसरी बात हम ये करें, कुछ ही वैसे जैसे हमने संख्या के बारे में बात की थी तो कुल ये दो जोड़ी होती है। सभी कशेरुक प्राणियों में parathyroid ग्रंथि उपस्थित होगी, केवल पिसीज के अंदर यानी कि फिशेज के अंदर, मछलियों के अंदर ये parathyroid ग्रंथि एब्सेंट होती है। बाकी अन्य सभी जो कशेरुक प्राणी होते हैं उन सभी के अंदर parathyroid ग्रंथि उपस्थित होगी। ठीक है, लेकिन जैसे रैबिट की बात करें तो रैबिट में parathyroid ग्रंथि की जो संख्या है वो टोटल दो अर्थात एक जोड़ी होती है। ठीक है, तो ये हमने इसकी लोकेशन और आ, संख्या के बारे में बात की थी। गहरे लाल पीले रंग की होती है। जिस प्रकार थायराइड ग्रंथि के अंदर दो पिंड होते हैं, प्रत्येक पिंड के अंदर बहुत सारी पुटिकाएं होती हैं जो चारों ओर से घनाकार उपकला कोशिकाओं द्वारा घिरी रहती है, जिनके द्वारा थायरोक्सिन हार्मोन्स का स्रावण होता है। तो यहाँ पर जो लाल पीले रंग की जो ग्रंथिल रचनाएं होती है, आ, लेकिन इसके अंदर थायराइड ग्रंथि के समान पुटिकाएं एब्सेंट होती हैं। ठीक है, तो यहाँ हमने ये चीजें इसके बारे में बात की है। हम देखें जो parathyroid ग्रंथि होती है, इस ग्रंथि में दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। एक सी सेल जिन्हें मुख्य कोशिका कहते हैं और दूसरी होती है ऑक्सीफिल कोशिका। ऑक्सीफिल कोशिकाओं का जो आकार होता है वो जनरली बड़ा होता है, जबकि जो सी सेल होती है मुख्य कोशिकाएं, इनका आकार छोटा होता है। इनमें से ऑक्सीफिल की कोशिकाएं संयोजी तंतुओं की बनी होंगी, जबकि सी सेल जो होती है जो स्मॉलर होती है, छोटे आकार की होती है, ये ग्रंथिल होती है। ग्रंथिल का मतलब जो भी हार्मोन्स का स्रावण होता है parathyroid ग्रंथि में से, वो इसी मुख्य कोशिका के द्वारा ही होता है। ठीक है, तो यहां देखिए आप, parathyroid ग्रंथि के द्वारा जो हार्मोन स्रावित होता है उसे हम कहते हैं पीटीएच हार्मोन। क्या कहते हैं इसको? पीटीएच हार्मोन, जिसकी जो कि एक प्रोटीन युक्त पॉलीपेप्टाइड प्रकृति का हार्मोन होता है। और इस हार्मोन की फुल फॉर्म की बात करें तो इसका नाम है पैराथार्मोन हार्मोन या parathyroid हार्मोन भी इसको कह सकते हैं। ठीक है, लेकिन कई बार जो एग्जाम में कंपटीशन में पूछा जाता है कि कॉलिप का हार्मोन किसे कहते हैं, कॉलिप का हार्मोन पीटीएच को कहा जाता है, क्योंकि सबसे पहले कॉलिप नामक जो साइंटिस्ट था उस साइंटिस्ट ने पीटीएच को क्रिस्टल के रूप में प्राप्त किया था। किसके रूप में? क्रिस्टल के रूप में प्राप्त किया था, इसलिए इसका पीटीएच हार्मोन को इस साइंटिस्ट के नाम के अकॉर्डिंग कॉलिप का हार्मोन की संज्ञा दी गई। तो देखिए यहां पर लिखा है हमने, कॉलिप का हार्मोन पीटीएच को कहा जाता है। ठीक है, यदि हम इसके कार्यों की बात करें, पीटीएच के कार्य क्या है, तो ये आंत्र में उपस्थित जो भोजन होता है, भोजन का जो डाइजेशन होता है, उस भोजन में उपस्थित ये कैल्शियम के अवशोषण को प्रेरित करता है। कैल्शियम अवशोषित होकर के सीधा कहां जाएगा? ब्लड में जाता है। इसका मतलब ये अवशोषण को प्रेरित करेगा, अर्थात उत्सर्जन को कम करता है। तो जब कैल्शियम का अवशोषण बढ़ेगा तो ब्लड में कैल्शियम की मात्रा बढ़ती है। ठीक है, साथ में नेफ्रॉन के अंदर जो फिल्टर होकर के यूरिन बनता है, उस नेफ्रॉन में से कैल्शियम के अवशोषण को भी प्रेरित करता है, जिससे रक्त में कैल्शियम की मात्रा, कैल्शियम का लेवल बढ़ता है, जबकि फास्फेट के उत्सर्जन को प्रेरित करता है। ठीक है, तो ये फास्फेट का उत्सर्जन और कैल्शियम के अवशोषण को प्रेरित करता है। ठीक है ना, जिससे क्या होगा, रक्त में कैल्शियम की मात्रा बढ़ती है। साथ साथ ये पेशियों में होने वाला जो संकुचन होता है उसको भी ये प्रेरित करता है। ठीक है, अब आप देखिए प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने एक टॉपिक बताया था एंटागोनिस्टिक हार्मोन क्या होता है? एंटागोनिस्टिक हार्मोन का मतलब होता है कि वे हार्मोन जो एक दूसरे का विरोध करते हैं या एक दूसरे के विपरीत कार्य करते हैं, ठीक है। तो एक दूसरे के विपरीत कार्य करने वाला जो हार्मोन है वो कहलाता है एंटागोनिस्टिक हार्मोन, और ये जो क्रियाविधि होती है वो एंटागोनिस्टिज्म कहलाती है। ये हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर भी बात की थी। जैसे कि अग्नाशय ग्रंथि में हम जब आगे पढ़ेंगे, नेक्स्ट वीडियो जब आप देखोगे, उसमें इंसुलिन और ग्लूकागॉन हार्मोन दोनों एक दूसरे के विरोधी प्रकृति के होते हैं, एक दूसरे के विपरीत कार्य करते हैं। तो यहां पर पीटीएच के विपरीत जो कार्य करता है वो होता है थायराइड ग्रंथि के अंदर, थायराइड ग्रंथि में स्रावित होने वाला टीसीटी हार्मोन। टीसीटी का मतलब होता है थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन, ठीक है। थायरोकैल्सिटोनिन का हार्मोन का जो मुख्य कार्य है वो होता है कैल्शियम के उत्सर्जन को प्रेरित करना। कैल्शियम का उत्सर्जन होगा, फास्फो फास्फेट का ये अवशोषण को प्रेरित करेगा कि रक्त में से जितना ज्यादा कैल्शियम बाहर निकलेगा तो रक्त में क्या होगी, कैल्शियम की कमी होती है। यदि इसकी सांद्रता ज्यादा बढ़ जाए टीसीटी की तो क्या होता है, कैल्शियम का उत्सर्जन बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। यदि हम बात करें पीटीएच की, तो पीटीएच कैल्शियम के अवशोषण को प्रेरित करेगा या फास्फोरस के फास्फेट के उत्सर्जन को प्रेरित करता है। तो पीटीची के पीटीएच के प्रभाव से रक्त में कैल्शियम का लेवल बढ़ता है, जबकि टीसीटी के प्रभाव के कारण रक्त में कैल्शियम की मात्रा कम होती है। यहां तक आपको बात समझ में आई। अब हम ये देखते हैं कि पीटीएच की यदि कम और अधिक सक्रियता होती है तो शरीर पर क्या प्रभाव पड़ता है। तो हम बात कर रहे थे कि पीटीएच की यदि अधिक और कम स्रावन होता है तो शरीर पर इससे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो आप इसको ध्यान से समझें। पीटीएच parathyroid हार्मोन, पीटीएच के यदि कम स्रावन होता है, पीटीएच का मुख्य कार्य क्या था? पीटीएच का मुख्य कार्य था कि रक्त में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाना, अर्थात कैल्शियम का अवशोषण करना। तो रक्त में कैल्शियम का लेवल इससे बढ़ता है। यदि पीटीएच की यदि कमी होती है तो कैल्शियम अवशोषित न होकर बल्कि क्या होगा, उत्सर्जन। हमने बताया था कि एंटागोनिस्टिक हार्मोन जिसमें टीसीटी और पीटीएच एक दूसरे का विरोध करते हैं, तो शरीर में रक्त में कैल्शियम की सांद्रता एक निश्चित लेवल तक बनी रहे, इस कारण इन दोनों हार्मोन्स का एक निश्चित लेवल तक उपस्थित होना आवश्यक होता है। एक हार्मोन यदि कम होता है तो दूसरे की वृद्धि हो जाती है, ठीक है। तो यहां ध्यान से देखिए आप, यदि पीटीएच की कमी होगी तो टीसीटी बढ़ जाएगा, ठीक है, टीसीटी बढ़ जाता है और टीसीटी बढ़ जाएगा तो कैल्शियम का क्या होगा, उत्सर्जन बढ़ जाएगा। तो कैल्शियम का उत्सर्जन होगा अर्थात कैल्शियम अवशोषित नहीं होगा तो रक्त में कैल्शियम की क्या हो जाएगी, कमी हो जाती है। ठीक है, क्या बोला मैंने कि यदि पीटीएच कम होता है, पीटीएच का मुख्य कार्य था कैल्शियम का अवशोषण करना, जिससे रक्त में कैल्शियम की मात्रा बढ़ सके। लेकिन जब पीटीएच एब्सेंट होगा या कम होगा तो टीसीटी की मात्रा बढ़ जाती है और टीसीटी अपना कार्य करना ज्यादा शुरू करेगा, जिससे कैल्शियम का क्या हो जाएगा, उत्सर्जन। इस स्थिति में रक्त के अंदर कैल्शियम की क्या हो जाती है, कमी, और कैल्शियम की कमी हो जाने को हम बोलते हैं हाइपोकैल्सीमिया। क्या बोलते हैं हम, हाइपोकैल्सीमिया। और जब कैल्शियम की कमी होगी तो तंत्रिका एक्साइटमेंट हो जाती है, तंत्रिका उत्तेजित हो जाती है, जिसके कारण जो शरीर की पेशियां होती हैं उनमें जकड़न आ जाती है, जैसे हम कह सकते हैं ऐठन होना, मरोड़ आना, तान आना, ठीक है ना। तो ये स्थिति होती है जिसे हम कह सकते हैं हाइपोकैल्सेमिक टीटैनी रोग। ये बात समझ में आया। साथ साथ यदि पीटीएच की मात्रा कम हो, बच्चों में यदि पीटीएच की मात्रा कम हो जाती है तो उनकी कैल्शियम की रक्त में क्या कमी होगी, कमी होने से उनके मस्तिष्क, हड्डियां, ठीक है, दांत, इनका विकास नहीं हो पाता है या इनका विकास अवरोध हो जाता है या इनका विकास अपूर्ण रह जाता है। ठीक है, अब हम बात करते हैं पीटीएच का अधिक स्रावण। पीटीएच का मुख्य कार्य था रक्त में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाना, कैल्शियम का अवशोषण करना। ठीक है, तो यदि पीटीएच की मात्रा बढ़ती है अर्थात टीसीटी की मात्रा कम, पीसीटी की मात्रा, पीटीएच हार्मोन की यदि मात्रा बढ़ती है तो टीसीटी कम, तो पीटीएच की मात्रा बढ़ने से क्या होगा, कैल्शियम का अवशोषण आवश्यकता से ज्यादा हो जाएगा, अर्थात लगातार रक्त में कैल्शियम बढ़ता जाएगा, कैल्शियम का लेवल जो होगा वो बढ़ता चला जाता है। और इवन कैल्शियम का लेवल कहां से बढ़ेगा, कैल्शियम अवशोषित कहां से होगा, तो शरीर की जो अस्थियां होती हैं, दांत होते हैं, यहां से कैल्शियम का विघटन प्रारंभ हो जाता है। विघटन होगा अर्थात ये कैल्शियम टूटेगा, टूट करके रक्त में प्रवेश करने लगता है। इस स्थिति को बोलते हैं, अर्थात रक्त में कैल्शियम की मात्रा का बढ़ना कहलाता है हाइपर कैल्शियमिया। ठीक है, रक्त में कैल्शियम की मात्रा बढ़ चुकी है, लेकिन जो हड्डियां हैं, दांत हैं, ये क्या हो जाते हैं, कमजोर हो जाते हैं, भंगुर हो जाते हैं। सामान्य से कम चोट लगने पर भी हड्डियों में फ्रैक्चर आ जाता है, हड्डियां दांत टूट जाते हैं। इसको बोलते हैं हाइपरकैल्सीमिया डिजीज, अर्थात ऑस्टियोपोरोसिस रोग, अस्थीय छिद्रता रोग। कई बार क्या होता है, ये जो हड्डियां हैं वहां जो अस्थि छिद्रता होती है, भंगुर होते हैं, जहां गैप आ जाता है, टूट जाते हैं, क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, उन क्षतिग्रस्त स्थानों पर संयोजी तंतु एक जाल बना लेते हैं। तो जाल बना लेते हैं, इस घटना को हम क्या कहते हैं? ऑस्टियोसाइट्स फाइब्रोसा सिस्टिया रोग। ठीक है, तो ये हमने देखा। तो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि रक्त में कैल्शियम और फास्फोरस का जो लेवल है, उस लेवल को बनाए रखने के लिए दो हार्मोन्स मुख्य रूप से अपना योगदान देते हैं, एक पीटीएच और एक टीसीटी। इनकी उपस्थिति एक संतुलित मात्रा में होना बहुत आवश्यक है। तो आज की वीडियो आपको ये समझ में आई होगी, ठीक है। आप और वीडियोस मेरी लगातार देखते रहिए, जिससे कि हम भी आपको समझाते रहें।